गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा आज हम आपके लिए इतने सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम उर्दू कवायद लेके आइए, जबकि मैं पहले एक वीडियो बना चुकी हूँ, काफ़ी बच्चों के साथ मैंने लिंक भी शेयर किया है, लेकिन चलिए फिर भी आप लोग की रिक्वेस्ट थी और बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे थे जो उस वन शॉट में नहीं थे, तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बार फिर से वन शॉट लेके आई हूँ। इसमें आज हम लोग कवायद को पढ़ेंगे, ठीक है, urdu Grammar को पढ़ेंगे, जिसमें जैसे हम पढ़ेंगे इस्म के बारे में, इस्म की कितनी किस्में होती हैं, सिफत, सिफत की किस्में, है ना, और फेल, फेल की किस्में, वाहिद, जमा, मुतज़ाद, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, क्योंकि यहाँ मैंने वगैरह लिखा ना, क्योंकि सारे टॉपिक्स यहाँ नहीं आ पा रहे थे, तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं, ऑलमोस्ट सारे टॉपिक हैं आपके, मजमून, सनत, तलमी, तशबीह, जितनी भी चीज़ें हैं आपकी, ये सारी चीज़ें इसमें हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोग एक काम कीजिए, सबसे पहले इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि कल आप लोगों का बोर्ड का एग्जाम है, टाइम बहुत कम है, तो जल्द से जल्द आप लोग इसे शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सबको इससे फ़ायदा हो सके। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं। देखिए अब आपका पहला टॉपिक जो है यहाँ पे इस्म है, तो आपको पता है इस्म किसे कहा जाता है, किसी शख्स, किसी चीज़ या जगह के नाम को इस्म कहते हैं, ठीक है। ये रही आपकी इस्म की डेफिनेशन। इसके बाद इस्म की किस्में, देखिए बेटा अगर आपको डिटेल में पढ़ना है, वैसे जो कि अब टाइम है नहीं आपके पास, है ना, तो इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा स्पीड में चलूंगी, क्योंकि ये एक रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जाता है, तो इसमें आराम से एक एक टॉपिक को समझाया नहीं जा सकता, ठीक है। आपका Jaan Pehchan का वन शॉट दो पार्ट में मैंने अपलोड कर दिया है। इसके अलावा आपके जो अहम शोरा या अदबा हैं वो भी अपलोड है। और आप लोगों का ये कमेंट बार बार आ रहा है, मैं जवाब दे दे के थक चुकी हूँ कि बेटा आपको सारे चैप्टर्स पढ़ के जाना है, जो आपके डिलीटेड चैप्टर्स हैं उनसे भी क्वेश्चन आ सकता है, तो प्लीज़ पढ़ के जाएं, ठीक है। अगर आपको लगता है ना कि आप छोड़ के जाएंगे और नहीं आने वाला, तो मत पढ़ें। मैं थक चुकी हूँ आप लोगों के इस सवाल का जवाब देते देते, हर वीडियो में मैं आप लोगों को ये बात बताती हूँ, ठीक है। इसके अलावा अब आपको जो भी ग्रामर का वर्क है वो इसमें हम कंप्लीट करेंगे। चलिए तो पढ़ लेते हैं। शोरा और अदबा के बारे में भी मैंने बता दिया है, सारे जो वीडियोस के लिंक है सब डिस्क्रिप्शन में मैं अपलोड कर दूंगी, वहां से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा मजमून वगैरह में कैसे लिखे जाते हैं ये सारे पैटर्न आपको बताऊंगी डिटेल में। अगर आपको मजमून के बारे में पढ़ना है तो उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है मैंने, एससी और पैराग्राफ करके, एससी और सॉरी एससी और पैराग्राफ करके आपकी एक प्लेलिस्ट है, उसमें आप जाके देखें, वहाँ पे आपको तमाम एसेज मिल जाएंगे, ठीक है। और एप्लीकेशन के लिए भी मैंने एप्लीकेशन और लेटर करके एक प्लेलिस्ट बनाई है, वहाँ आपको जाके सारे एप्लीकेशन लेटर सब मिल जाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इस्म की किस्मों की। तो आपको पता है इस्म की दो किस्में होती है, एक मारफा और एक नकरा, ठीक है। मारफा किसे कहते हैं? जो किसी शख्स या चीज़ के ख़ास नाम होते हैं उसे मारफा कहा जाता है, जिसको इसमें ख़ास भी कहते हैं, ठीक है। और इसमें नकरा किसे कहा जाता है? किसी भी आम चीज़ को इसमें नकरा कहा जाता है, ठीक है, इसे इसमें आम भी कहा जाता है। तो ये इसमें का छोटा सा टॉपिक था। अब दूसरा टॉपिक आपका फेल का आता है। फेल का मतलब आपको पता है, फेल मतलब होता है वर्ब, है ना, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं।
ठीक है? तो आपको पता है क्या लिखा है कि जिससे किसी काम का होना या करना ज़ाहिर हो, उसे ही हम इस्म कहते हैं। जैसे अहमद पढ़ रहा है, मैम वीडियो बना रही हैं, आप वीडियो देख रहे हैं तो ये सारे टॉपिक, ये सारे काम जो हो रहे हैं, ये सब क्या है? फेल है, ठीक है? अब इसके बाद इस अगर फ़ेल की किस्मों की बात की जाए तो देखिए पहले जो इसमें किस्म दी गई है वो फ़ेल मारूफ दी गई है। मारूफ का मतलब होता है जिसमें फ़ाइल यानी काम करने वाला मालूम हो, जैसे राशिद खाना खाया, राशिद ने खाना खाया, यानी काम किसने किया ये पता चल रहा है हमने, ठीक है? ठीक, अब यहाँ पे आपको पता चल गया। दूसरा जो टॉपिक है, दूसरा जो इसकी किस्म है वो है मजहूल। मजहूल कहते हैं जिसमें फ़ाइल यानी काम करने वाला मालूम ना हो। जैसे कपड़े धोए गए, किसने धोए नहीं मालूम, किताब आ गई, किताबें आ गई, कौन लाया नहीं पता, खिड़की खुली है ना, किसने खोली नहीं पता, मकान बना किसने बनाया नहीं पता, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें हमें काम करने वाला मालूम नहीं है। तीसरी किस्म है फ़ेल लाजिम। फ़ेल लाजिम कहते हैं वो फ़ेल जिसमें काम का असर सिर्फ करने वाले यानी फ़ाइल तक ही महदूद रहे, ठीक है, उसे कहा जाता है फ़ेल लाजिम, ठीक। और फ़ेल मुतादी में क्या होता है कि काम करने का जो असर है वो सिर्फ फ़ाइल तक महदूद नहीं रहता बल्कि मफूल पर भी पड़ता है, ठीक है। जैसे अहमद ने खाना खाया, ठीक है, बनाया किसने, किसी और ने, लेकिन खाया किसने, हमने, ठीक है। अब इसमें जो आपका नेक्स्ट है वो क्या है, आपकी नेक्स्ट किस्म है फ़ेल नाकिस। नाकिस में क्या होता है, तो कहते हैं इस फ़ेल में आ, किसी काम का करना साबित नहीं होता है बल्कि किसी हालात या कैफियत का पता चलता है। जैसे अख्तर बीमार है, है ना, लेकिन कोई काम नहीं हो रहा, लेकिन एक कैफियत है कि क्या है, वो बीमार है, ठीक है। फ़ेल की किस्में ज़माने के लिहाज से भी होती हैं, आपको पता है, ये तो बहुत ईजी है, आपने बचपन से पढ़ी है। फ़ेल हाल, फ़ेल माजी और फ़ेल मुस्तकबिल। फ़ेल माजी किसे कहा जाता है, जो काम गुजरे ज़माने में किया गया हो, ठीक है। फ़ेल हाल जो काम अभी हम कर रहे हैं, और फ़ेल मुस्तकबिल जो हम आने वाले वक्त में करेंगे, ठीक है। कल आपने वन शॉट देखी थी, आज आप वन शॉट देख रहे हैं, कल आप पेपर में लिख के आएंगे, ठीक है। तो ये हो गए आपके तीन किस्में। आ जाइए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका सिफत, ठीक है। सिफत का मतलब होता है बेटा विशेषण, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, किसी का अच्छाई या बुराई हमें पता चल जाए कि ये लड़का अच्छा है, ये लड़का बुरा है, है ना। मैम की वीडियो अच्छी है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कहते हैं मैम की वीडियो बहुत बुरी है, है ना। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कहते हैं मैम की आवाज़ बहुत प्यारी है, कुछ बच्चे कहते हैं हाँ इतनी बुरी है कि सुनने का भी मन नहीं करता। तो क्या है ये, आप अच्छाई या बुराई बता रहे हैं मैम की आवाज़ की, मैम की वीडियो की, ये क्या है, ये सिफत है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिफत की आपको कुछ किस्में दी गई हैं, जैसे सिफत ज़ाती होती है, निस्बती होती है, ठीक है। जनरली आपसे सिफत की किस्में पूछी नहीं जाती हैं, तो आप लोग इसे स्किप कर दीजिए। अब आ जाइए सबसे अहम टॉपिक पे, सनाए बताएं, जिसमें आपको ये सब तो नहीं पढ़ना है, लेकिन हाँ तशबीह को पढ़ना है, ठीक है। किसको पढ़ना है, तशबीह।
ये टॉपिक है आपका मेन जो आपको पढ़ना है। तो लिखते हैं, तशबीह का मतलब होता है कि दो मुख्तलिफ़ चीज़ों को किसी न किसी तरह की यकसानियत तलाश करते हैं और उसी यकसानियत की वजह से दोनों में कोई सिमिलैरिटी होगी, कोई एक जैसी चीज़ होगी जिसकी वजह से हम उसको उसके मानिंद बताएँगे, ठीक है? इसको ही क्या कहा जाता है? तशबीह कहा जाता है, जैसे चाँद सा चेहरा। चाँद खूबसूरत है, चेहरा खूबसूरत है, दोनों में सिमिलैरिटी क्या है? खूबसूरती। इसलिए हमने क्या कह दिया? चाँद सा चेहरा, ठीक है? तो देखिए यहाँ लिखा है, यानी बहुत खूबसूरत चेहरा। इसी तरह से और भी है, जैसे शेर की तरह बहादुर लड़का। अब क्यों शेर बहादुर है, लड़का बहादुर है, इसलिए उसे क्या कह दिया? शेर की तरह, है ना, शेर की तरह बहादुर। पत्थर जैसा दिल, क्यों? पत्थर भी सख्त है, दिल भी सख्त है, इसलिए कह दिया कि भाई तुम पत्थर दिल हो, है ना। मोम की तरह नर्म, तो क्यों मोम भी नर्म है, तुम भी नर्म हो, मोम की तरह नर्म हो गया, ठीक है। अब ये आपको असल में क्या होता है, आपको शेर दे दिया जाता है और आपसे कहा जाता है ज़रा बताइए इस शेर में कौन सी तशबीह है, यानी इस शेर में कौन सी सनत है, या इस शेर में, हाँ सनत ही पूछी जाती है, ठीक है। तो आपको बताना होता है कि भाई कौन सी सनत है। अब जैसे यहाँ लिखा है हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। अब देखिए यहाँ हुबाब से शराब कहा गया है, ठीक है। हस्ती को हुबाब के बराबर बताया गया है। क्यों बताया गया है? क्योंकि हुबाब कहते हैं पानी के बुलबुले को, पानी का बुलबुला कभी भी फूट सकता है, है ना। और हस्ती भी क्या है, पानी के बुलबुले के मानिंद है, किसी वक्त भी हम खत्म हो सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से इसमें क्या है, तशबीह है। अब तशबीह के अज्ज़ाए तरकीबी आपसे पूछे नहीं जाते हैं, तो आप लोग इसे स्किप कर दीजिए। मुतज़ाद अल्फाज आपको पता है, उल्टे लफ्ज़ों को कहा जाता है। आजकल थोड़ा सा ना आपको कंफ्यूज करने के लिए मुतज़ाद की जगह पे तज़ाद भी लिख दिया जाता है या फिर ज़िद लिख दिया जाता है। तो इन सब का मतलब उल्टे लफ्ज़ ही होता है, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। उल्टे लफ्ज़ कैसे होते हैं ये आपको पता है, यहाँ पे कुछ आपके सामने दे दिए गए, जैसे इब्तिदा का इंतहा, आगाज़ का अंजाम, अंधेरे का उजाला, है ना। तो ये कुछ हैं, आप लोग इन्हें देख लीजिए। बाकी अगर आपको बहुत सारे पढ़ने हैं तो वो एक अलग वीडियो में अपलोड है, उसको जाके आप क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको मिल जाएंगे। आगे आ जाइए, नेक्स्ट टॉपिक है आपका मुतरादिफ अल्फाज। मुतरादिफ अल्फाज का मतलब होता है जो लफ्ज़ तो अलग हैं, लेकिन अगर माने के एतबार से बात की जाए तो उनके माने जो होंगे वो सेम निकलेंगे, ठीक है। यानी कि जैसे यहाँ देखिए आसमान और यहाँ लिखा है फलक, ठीक, दोनों अलग अलग वर्ड हैं, लेकिन अगर देखें तो दोनों का मतलब सेम है, यानी बात किसकी हो रही है, आसमान की हो रही है, है ना। इसी तरह से ज़मीन, ज़मीन को अर्ज़ कहे, धरती कहे, बात तो सेम है ना, मतलब बात तो हम ज़मीन की ही कर रहे हैं, ठीक है। दोज़ख को जहन्नुम कहें, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे ये आपको कुछ दिए गए हैं, आप इसे देख लीजिए। और ज़्यादा पढ़ने के लिए अलग से वीडियो अपलोड है, आप और ज़्यादा भी डिटेल में पढ़ सकते हैं। अब साबक़े लाहिक़े आपको पता है सफिक्स और प्रीफिक्स होते हैं, ये आपने पढ़े होते हैं हिंदी में उपसर्ग और प्रत्यय, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो साबक़े होते हैं वो कहाँ लगते हैं, आगे लगते हैं। हमेशा याद रखिए, एक चीज़ को याद करिए, या लाहिक़े को याद कीजिए या साबक़े को याद कीजिए, क्योंकि दोनों याद करने में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। बस आप ये याद कीजिए कि साबके जो है वो आगे लगेंगे, ठीक है? तो इससे आपको अपने आप ही पता चल जाएगा कि भाई लायक़े जो हैं वो पीछे लगने वाले होते हैं, है ना? अगर आप दोनों को याद करेंगे तो आप भूल जाएंगे। इसलिए क्या याद करना है कि साबके जो हैं वो कहाँ लगते हैं? आगे लगते हैं, ठीक है? तो कुछ एग्जाम्पल यहाँ आपको दिए गए हैं, जनरली यही आपसे पूछे जाते हैं, बे, बद, बर, इन्हीं के ही पूछे जाते हैं जनरली। तो आप ये याद कर लीजिएगा, या फिर ला का पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद लाहिकों की बात कर लें तो अभी हमने पता, अब पता चल गया था हमें कि लाहिक़े जो है वो पीछे लगते हैं, तो यहाँ पे आपको दिए गए हैं। पीछे लगनों में जैसे बाज, खाना, खौर और दार, ये कुछ इनके ही पूछे जाते हैं जनरली, तो आप इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आगे आ जाइए। अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है वाहिद जमा। आपको पता है कि भाई वाहिद का मतलब होता है सिंगल और जमा का मतलब होता है प्लूरल। अब आप देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, अब क्योंकि आप 10th क्लास में हैं तो आपको ऐसे एहसान है तो आपको एहसानों नहीं करना है, एहसान का एहसानात करना है, ठीक है। अमीर का अमीरों नहीं करना है, उमरा करना है। इस चीज़ का थोड़ा ख्याल रखिएगा। आप क्या करते हैं, बेगम का बेगमों कर देते, बेगमों नहीं है वो बेगमात हो जाएगा। तस्वीर का तस्वीरों नहीं होगा, तस, तसावीर होगा, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे, इसलिए इसे थोड़ा डिटेल में आप लोग पढ़ लीजिए। मैं इसको थोड़ा सा स्लो में रखती हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। और इसके अलावा आपकी जो किताब में दिए होते हैं ना, Jaan pehchan या आपके दूर पास वगैरह, दूर पास का तो खैर नहीं, लेकिन Jaan pehchan में जो आपके लास्ट में दिए होते हैं वो भी पूछे जाते हैं, तो उनको एक बार देख लीजिएगा। मुज़क्कर मुअन्नस तो आप सब जानते हैं, मुज़क्कर कहते हैं आदमी को, मुअन्नस कहते हैं लड़की को, है ना। तो अब देखिए इसके क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के भी पूछ ले जाते हैं, ये क्वेश्चन एमसीक्यूज में भी पूछ ले जाते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। बस आपको ये याद करना है कि अगर अब्बा लिखा है तो अब्बा का अम्मा होगा, ये आपको लिखना भी आना चाहिए और पढ़ना भी आना चाहिए कि अगर एमसीक्यू में हो तो आप पढ़ सकें, अगर डायरेक्ट पूछा जाए तो आप लिख सकें, ठीक है। तो ये मुज़क्कर और मुअन्नस हो गए, इसको डिटेल में पढ़ना है तो इनकी भी वीडियोज़ अलग से अपलोड हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं खुतूत नवीसी की। खुतूत नवीसी किसे कहा जाता है, यानी ख़त लिखना। अब आप लोग के कमेंट आ रहे थे मैम दफ्तरी ख़त क्या होते हैं और गैर दफ्तरी ख़त क्या होते हैं। तो देखिए आप लोग ने पढ़ा होगा कि आपके दो तरह के लेटर्स होते हैं, एक होते हैं आपके फॉर्मल, एक होते हैं आपके इनफॉर्मल, है ना। वही दफ्तरी और गैर दफ्तरी कहलाते हैं, ठीक है। अब देखिए ख़त लिखने के लिए सबसे पहले आपको पता है कि क्या होता है। सबसे पहले आपको उनका अलक़ाब लिखना होता है, यानी कि वो किसको आप वो ख़त लिख रहे हैं, है ना। सबसे पहला देखिए ख़त लिखने का तरीका बिल्कुल सेम है। सबसे पहले आपको क्या करना है, उनका उनको एड्रेस करना है, यानी प्रिंसिपल को लिखा है तो प्रिंसिपल लिखिए, जिसको भी लिखा है जनाब करके उनका नाम लिख दीजिए, नाम मतलब उनका ओहदा। उसके बाद उनका एड्रेस लिख दीजिए, फिर आपको एक लाइन छोड़ देनी है एड्रेस लिखने के बाद, ठीक है। ये तीनों एक साथ लिखने हैं। इसके बाद एक लाइन छोड़नी है, फिर आप उनको क्या करेंगे, सलाम करेंगे जो भी है आपका, है ना।
जैसे हम लोग लिखते हैं मोहतरम या जनाब आला, ये जो भी आपको लिखना है लिख देंगे। फिर इसको लिखने के बाद फिर से एक लकीर आप छोड़ेंगे और उसके बाद जो भी आपका टॉपिक रहेगा, जिस टॉपिक को उन्होंने कहा है लिखने के लिए, है ना, जैसे छोटी बहन को ख़त लिखना है या प्रिंसिपल को ख़त लिखना है कि भाई बुक्स मंगाइए, जो भी आपका टॉपिक रहेगा अंदर वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। और लास्ट में फिर अगर आपने देखिए प्रिंसिपल को लिखा है तब तो आपको लिखना होता है फर्मा बरदार शागिर्द या शागिर्दा, लेकिन अगर आपने प्रिंसिपल को नहीं लिखा है तो आपको क्या लिखना होता है कि भाई आपका शुक्रगुजार है ना, इस तरह से आपको लिखना होता है, ठीक। तो इस तरह से करेंगे। और रही बात, आप लोग का एक क्वेश्चन था कि मैम हमें नाम लिखना चाहिए या नहीं लिखना चाहिए, तो देखिए बेटा पार्शलिटी हो सकती है नाम लिखने की वजह से, इसलिए नाम को नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। आपको नाम की जगह पे अलिफ दीम, अलिफ बे जीम दाल करके लिख देना है। और स्कूल वगैरह का नाम आपको दिया होता है, अगर नहीं भी दिया है तो आप अपने स्कूल का नाम लिख सकते हो, उसमें कोई मसला नहीं है, ठीक है। नाम से इंडिविजुअली पार्शलिटी होने के चांसेस रहते हैं, तो इसलिए टीचर्स और सब मना करते हैं कि नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। बाकी और कोई मसला नहीं है। अब देखिए आपके छुट्टी का सेक्शन तब्दील का और छोटी बहन को, बड़ी बहन को या वालिद साहब को या तोहफ़ा देने पर खाला को या खालू को, ठीक है, और आपके बुक सेलर को और स्कूल में बुक्स मंगाने के लिए प्रिंसिपल को, तो इस तरह के बहुत सारी दरख्वास्त और ख़ुतूत मैंने अपलोड कर दिए हैं, उन्हें आप डिटेल में जाके देख सकते हैं, क्योंकि अगर मैं यहाँ कराऊंगी तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जाके उसे देख लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से ले लेंगे। नेक्स्ट है आपका मजमून नवेसी। मजमून नवेसी का मतलब होता है कि अब हमें कोई मजमून दिया गया है उसे लिखना है, ठीक है। देखिए इतने ढेर सारे टॉपिक्स हैं, आप किसको किसको लर्न करेंगे। इसको करने का तरीका होता है बहुत आसान कि जो भी आपको टॉपिक दिया जा रहा है, मान लीजिए स्कूल का सालाना जलसा ही दे दिया गया है, है ना, या लाल किले की सैर दे दिया गया, कोई भी एक टॉपिक ले लीजिए। अगर हम सालाना जलसा ले लेते हैं स्कूल का, तो उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने बारे में बताना है कि भाई मैं इस स्कूल में पढ़ता हूँ, ये मेरा स्कूल है, है ना। और फिर आपको बताना है कि भाई स्कूल में तरह तरह के प्रोग्राम होते हैं, इसी में एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जिसका क्या नाम है, स्कूल का सालाना जलसा, है ना, जिसे हम एनुअल फंक्शन बोलते हैं, ठीक। अब आप खुद सोचिए कि आपके स्कूल में जब एनुअल फंक्शन होता है तो क्या होता है, बच्चे अलग अलग तरह की चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हैं, डांस होता है, पोएम सुनाई जाती है, नज़म पढ़ी जाती हैं, तरह तरह की चीज़ें होती हैं। उसके बाद जो बच्चे पिछली साल अच्छे नंबरों से पास हुए होते हैं उनको इनाम और इकराम से नवाजा जाता है। यही सब चीज़ें तो होती हैं, तो आप ये यहाँ लिख सकते हैं आसानी से, इसके अलावा तो और कुछ होता नहीं है, है ना। या अब देखिए ये फंक्शन ऑर्गेनाइज किस जगह हुआ, स्कूल में, आपके स्कूल के ग्राउंड में हुआ है, स्कूल के हॉल में हुआ है, किस जगह पे ये फंक्शन ऑर्गेनाइज हुआ है, थोड़ा सा उसको डिस्क्राइब कर दीजिए, लिए आपका मजमून तैयार है ना। तो मजमून को रटने की ज़रूरत नहीं होती है। बाकी आपके बहुत सारे मजमून हैं जो हमने आ, उसमें बना रखे हैं, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ठीक है। और लिंक उसके भी डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से आप देख लेंगे। चलिए एक सेकेंड रुकिए, ये डबल टच की वजह से ऐसा हो गया है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है।
हाँ अब आपका मेन टॉपिक आता है तशबीह के बाद जो है वो इस्तियारा आता है। थोड़ा सा आ, गलती हो गई कि एक साथ की बजाय अलग अलग हो गए हैं ठीक है? तो आपको पता है तशबीह किसे कहा जाता है? किसी चीज़ को किसी के बराबर बताना है ना? और इस्तियारे का मतलब होता है हूबहू वही बता देना ठीक है? किसी चीज़ को हूबहू वही बता देना इस्तियारा कहलाता है ठीक है? यहाँ इसकी डेफिनेशन दी गई है कि इस्तियारे के लुग़वी मायने होते हैं मुस्तार लेना। मुस्तार मतलब होता है उधार लेना, ठीक है? उधार लिया हमने, यानी क्या किया हमने एक वर्ड उधार लिया जो किसी और पे लगा दिया, ठीक है? अब क्या कहते हैं कि जैसे आपने किसी के अंदर ना बिल्कुल सेम वही मुशाबत है तो आप उसको एज इट इज़ वही कहेंगे। जैसे अभी तशबीह में क्या होता है, हम कहते हैं हमने शेर जैसा बहादुर लड़का देखा, ठीक है? ये हो गया तशबीह। मैं कहूँ मैंने एक शेर देखा तो यहाँ पे देखा मैंने भी लड़का ही है, लेकिन वो बहादुर है, इसलिए मैंने उसे डायरेक्ट शेर बोल दिया, ठीक है? जब मैंने बोला शेर जैसा बहादुर लड़का देखा तो तशबीह का इस्तेमाल करा, और जब मैंने देखा कि शेर देखा तो उस वक्त मैंने इस्तियारे का इस्तेमाल किया, ठीक है? जनरली आपसे डेफिनेशन भी पूछ ली जाती है और कई मरतबा आपसे एक शेर दे दिया जाएगा, उस शेर में पूछा जाएगा कि बताइए इसमें आपने क्या है मतलब तशबीह है, इस्तियारा है, क्या है। अब बात कर लेते हैं आपके सनत की। देखिए सनतें आपकी वैसे तो तज़ाद और तलमी दो ही मेन पूछी जाती हैं, लेकिन इस बार आपका एक शेर आया था, काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती, है ना। तो इस शेर में पूछा गया था कि कौन सी सनत इस्तेमाल की गई है, इसलिए आपको ये वाली सनतें पढ़ाना भी ज़रूरी हो गया था। तो पहली जो सनत है तजाहिल आरफाना, इसमें यही होता है कि जानबूझकर जब आपको सारी बातें पता हैं और उसके बावजूद आप नादान बनने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो वो तजाहिल आरफाना कहलाता है, ठीक। इसमें क्या है कि भाई इसमें शायर को अभी जो मैंने आपको शेर बताया कि काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती, गालिब को यहाँ अपनी सारी हरकतों के बारे में पता है, फिर भी अनजान बनने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है आपका तजाहिल आरफाना है, ठीक। यहाँ देखिए लिखा हुआ भी है कि भैया क्या है, जानबूझकर अनजान बनना, ठीक। दूसरी सनत जो है ये आपसे पूछी जाती है तजाद, तो ये आपको पता है सनत तजाद किसे कहा जाता है, जब शेर में एक ही मिसरे में या दोनों मिसरे में अपोजिट वर्ड्स आ जाए ना, दिन का रात है ना, या सुबह का शाम, इस तरह से अपोजिट वर्ड आ जाए तो उसको क्या कहा जाता है, सनत तजाद कहा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा ना, आग और पानी का एक साथ आ जाना, अर्श और फर्श का एक साथ आ जाना, ठीक है। तो इस तरह से जब दो मिसरों में, मतलब एक शेर में अपोजिट वर्ड आ जाए, चाहे वो एक ही लाइन में हो, ठीक, चाहे वो दोनों मिसरों में हो, मिला के हो, लेकिन अपोजिट वर्ड हो, जैसे आपका है एक शेर है कि लाई हयात आए, कज़ा ले चली चले, ना अपनी खुशी आए, ना अपनी खुशी चले। तो अब देखिए, हयात ज़िंदगी, कज़ा मौत तो ये अपोजिट वर्ड हो गए, नहीं हो गए, ठीक? तो इसके लिए आपको लफ्ज़ मायने याद होना ज़रूरी है। अब आप लोग में से कोई पूछा था मैम लफ्ज़ मायने आएँगे? तो बेटा देखिए, लफ्ज़ मायने आए या ना आए, आपको याद होना ज़रूरी है। अगर आपको लफ्ज़ मायने याद होंगे तभी आप क्वेश्चन आंसर्स और सवाल जवाब को कर पाएँगे, अदरवाइज़ आप कर ही नहीं पाएँगे, अशार को आप पढ़ ही नहीं पाएँगे। आ रही है बात समझ में? इसके बाद ये वाला आप छोड़ दीजिए। नेक्स्ट आपका आता है तलमी। तलमी वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है बेटा, किसी पुराने वाक़े को या किसी तारीख़ी वाक़े को या किसी मजहबी वाक़े को बयान किया जाता है, यही आपका तलमी कहलाता है, जिसका एक बहुत अच्छा सा शेर यहाँ आपको ख़ुद भी दिया गया है, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई, है ना। ये शेर है कि बीबी मरियम के ऊपर जब इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे तो जो उनके बेटे थे, इब्ने मरियम यानी मरियम के बेटे, है ना, ईसा अलैहिस्सलाम, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद उनके सवालात के जवाब दिए थे, जो वहाँ लोग सवाल कर रहे थे उनके सारे जवाबात उन्होंने खुद दे दिए थे, ठीक है। तो इसी तरह से कहते हैं कि भाई इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। जिस तरह से बीबी मरियम की तकलीफ़ की दवा उनके बेटे ने की, इसी तरह से कोई एक इब्ने मरियम मेरी ज़िंदगी में भी आए जो मेरी तकलीफ़ों की दवा भी कर जाए, ठीक है। तो इस तरह से कुछ आपकी सनतें थी। वैसे तनसीक़ सिफ़ात उसने तालील भी दे रखा है, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो इन्हें भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी ये आपकी आती नहीं है इसलिए मैंने इसे पढ़ाया नहीं है। चलिए खैर, तो उम्मीद करती हूँ आपके ओवरऑल सारे टॉपिक्स कवर हो गए होंगे। अगर अब भी कोई टॉपिक रह गया है तो आप लोग मुझे कमेंट कर दीजिए और रात तक मैं एक वीडियो और आप लोग के लिए अपलोड कर दूंगी, कोई मसला नहीं है, ठीक है। आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और अब भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट करें, लेकिन प्लीज़ बेवकूफ़ों वाले कमेंट्स ना करें, है ना। एक ही चीज़ सौ बच्चे पूछेंगे, मैं जवाब देते देते थक जाती हूँ और उसके बाद फिर मैं क्या करती हूँ, इग्नोर करना शुरू कर देती हूँ आपके कमेंट्स को, ठीक है। तो प्लीज़ ऐसे कमेंट्स ना करें जो सही कमेंट्स के भी रिप्लाई ना दे पाऊँ मैं, ठीक है। कमेंट्स वो कीजिए जो ज़रूरी है। बाकी मैं आपको सारी चीज़ें बता चुकी हूँ कि बेटा आपको ओवरऑल सारा सिलेबस कवर करके ले जाना है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि उर्दू किधर से शुरू करें पेपर में, तो देखिए आपको अपनी कॉपी बैक साइड से ही शुरू करनी है और उर्दू आपको राइट हैंड साइड से ही लिखनी है जैसे आप लोग लिखते हैं, ठीक है। वहाँ कुछ चेंजेस करने की आपको ज़रूरत नहीं है। चलिए, तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.